नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत करता हूं वंदे मात्रम क्लासेज की ओर से आज फिर लेकर क्या आया नया वीडियो मुगल सामराजी मुगल सामराजी में प्रतेक सासक को अलग अलग डिटेल से अपन देखेंगे और इसके साथ ही भारती राजिवस्ता का जो क्रेश कोर्स चल रहा है वो वीडियो भी आप नहीं देख रहे हैं तो उसे भी आप देखिए शुरू करते हैं अगर आपने हमारी यूट्यूब चैनल को अब तर सस्क्राइब नहीं किया है तो आपको यहां सस्क्राइब बटन दिख रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और हमें सस्क्राइब कर दीजिए और 37 इसके सामराजी नोटिफिकेशन वेल आ रहा है इसे भी आप इनेबल कर दी इब्राहिम लोधी को पराजित कर भारत में मुगल वन्सकी स्थापन की प्रमुक मुगल सासक बाबर 1526 से 1530 चार वर्स तक सासन किया हुमायू 1530 से 1540 और 1555 से 1556 लगवए 11 वर्स तक हुमायू ने सासन किया 1540 से 1555 के मद्य सेर्शा सूरी ने सूर्श सामराजिय का सासन रहा था अकबर 1556 से 1605 उन पचास वर्स तक सासन किया जहागीर 1605 से 1627 बाइस वर्स तक जहागीर ने सासन किया साहजा 1627 से 1658 31 वर्स तक साहजा ने सासन किया औरंगजेब 1658 से 1707 उन पचास वर्स तक औरंगजेब ने सासन किया इसके बाद भी मुगल वन सला लेकिन मुगल जो सासक थे इतने सक्ति साली नहीं थे तो मुगल सामराजी का प्रतम सासक बावर को माना जाता है अंतिम सासक बादुर सा जफर जो 1857 की क्रांति तक सासक रह थे बावर का पूरा नाम जैरुदिन मुहमद बावर बावर का जनम हुआ 14 फरवरी 1483 स्वी को ट्रांस ओक्षियाना की रियासत फरगना में बावर का जनम हुआ बावर के पिता उमर सेख निर्जा थे और माता कुतलुक निगार खानम थी बावर पिता की ओर से तेमूर का पांचवा वनसच और माता की ओर से चंगेज खा का चवद्वा वनसच था इस परकार बावर तेमूर और चंगेज के रक्त का मिश्रन माना जाता है बावर का परिवान तुर्की जाती के चंग्ताई वनस के अंतरगत आता था बावर तुर्की जाती के चंक्ताई वन्स के अंतरगत माना जाता है। बावर के पिता उमर्शिक मिर्जा फरगना नाम के छोटे से राज्य के सासक थे। बावर 1494 इस्वी में 11 वर्ष की आयू में ही फरगना के सासक बलें। जब 11 वर्ष के थे उसी समय बावर के पिता उमर्शिक मिर्जा की मृत्यु हो गई। इसकी मृत्यु के बावर फरगना के सासक बलें। अपने फरगना के सासंकाल में समरकंद पर अधिकार किया। जब फरगना के सासक थे उसी समय समरकंद को जीता था समरकंद ये तेमूर की राजदानी थी तो बावर अपने पैत्रिक सेत्र को उसने जीता था जी असन पर बेटने के बाद उसकी शुरुवाती वर्स लगातार युद लड़यां वो और संदी करने में बीताने पड़े तो फरगना और समरकंद पर अधिकार तो हो गया था लेकिन कुछी वर्सों बाद फरगना और समरकंद दोनों अपने हाथों से निखल गए कुछ वर्सों बाद फिर बाबल ने फरगना और पर अपना अधिकार किया और उसके साथ ही पंद्रा सो च्यार इस्वि में काबूल पर विजे प्राक्त की काबूल को जीत लिया था काबूल विजे के उप्रांत बाबर ने अपने पूर्वजू द्वारा दारन की गई उपादी मिर्जा की उपादी त्याग कर नई उपादी पादसा की उपादी दारन की तो बाबर से पहले इनके पूर्वज मिर्जा की उपादी लगाते थे तो बाबर ने मिर्जा की उपादी छोड़ दी गई और पादसा की उपादी दारन की जो आगे चल करके बादसा की उपादी बनेगी बावर का भारत के विरुद किया गया पर्थम अभियान 1519 इस्वी में बाजोर और बेरा को अपने अजिकार में किया बावर के द्वारा भारत पर पहला अक्रमन 1519 इस्वी में बाजोर पर तो पर यूसुप जाई-जाती को पराजित किया था ये बावर का प्रतम भारत्य अभ्यान था जिसमें उसने तोप खानों का प्रियोग किया उसके बाद बावर ने लगातार भारत पर आक्रमन करता रह रहा था पानिपत के प्रतम युद्ध से पहले बावर ने भारत पर च्यार बार आक्रमन कर दिया था पानिपत का युदि बावर के द्वारा भारत पर किया गया पांचवा आकरमन था बावर ने जब भारत पर चोटा आकरमन किया था उस समय दोलत खा लोदी और आलम खा लोदी बावर को भारत में इब्राहिम लोदी के खिलाप लड़ने के लिए आमंत्रित किया था दोलत खालोदी ये पंजाब के गवर्नर थे और आलम खालोदी ये इब्राहिम लोदी के चाचा थे दोलत खालोदी पंजाब पर अपना सोतंत रस्तित्व रखना चाता था जबकि आलम खालोदी दिल्ली का साशक बनना चाता था इसलिए बाबर को इब्राइम लोधी पर आकरमन करने के लिए आमंत्रित किया पानीपत का प्रतम युद्व 21 अप्रेल 1526 इश्वी को हुआ ये इब्राइम लोधी और बाबर के मध्य लड़ा गया जिसमें बाबर की वीजेव हुई इब्राहिन लोधी लड़ता हुआ मारा गया इस युद में बाबर ने पहली बार तुलगमा युद पदती का परियोग किया तुलगमा युद पदती इसमें सेना के दाएं और बाएं किनारे पर उसको खड़ा करके चक्कर काट कर सत्रू पर पीचे से हमला किया जाता था ये होता था तुलगमा युद पदती इसने बाबर ने पानी पदत के युद में परियोग किया इसके साथ ही इसी युद में बाबर ने तोपू को सजाने वाली उस्मानी विदी रूमी विदी का भी परियोग किया बाबर ने ये तुलगमा युद पदती उजबेगू से ग्रेन की थी पानिपत के युद्ध में बाबर ने अपने प्रसित निशानेबाज उस्ताज अली और मुस्तफा की सेवाएं भी ली थी पानिपत की परथम युद्धि वीजे के उपरांध बाबर ने काबूल के प्रतेक निवासियों को एक एक चांदी का सिक्कादान किया था इसी उदार्था के करण बावर को कलंदर भी कहा जाता है कलंदर की उपादी दारण की पानिपत्थ के प्रत्थम युद में विजे के बाद अब बावर के सामने महाराना सांगा एक्चुनोती थी महाराना सांगा को अराना था अगला युदे खानवा का युदे राजपुतूं के विरुद इस खानवा के युद का प्रमुक कारण था बाबर के द्वारा भारत में ही रुकने का निश्चे सांगा ये सोच रहा था कि पानीपत के युद के बाद बाबर वापस अपने स्वदेश लोट जाएगा लेकिन बाबर ने इसा नहीं किया वो भारत में ही रुका ये खानवा के युद का कारण बना खानवा का युद 17 मार्च 1527 इस्वी में हुआ ये महाराना सांगा और बाबर के मत्यवा जिसमें बाबर की विजे हुई महाराना सांगा की हार हुई थी इस युद में महाराना सांगा के पास बावर से दुगुनी सेना थी और इसे पहले सांगा ने बयाना के युद में बावर को पराजित कर दिया था तो बावर के सेनिक सांगा से युद करने के लिए मना कर रहे थे तबी बाबर ने खानवा बाबर ने अपने सेनिकों के उत्सा बढ़ाने के लिए सराब पीने और बेचने पर प्रतिबंद की गोशना कर, सराब के सभी पात्रों को तुड़वा कर, सराब ने पीने की कसम ली थी, और उसने मुस्लमानों से तमगा करने लेने की गोशना भी की थी व्यापारियों से लिया जाने वाला एकर था खानवा के युद में जीतने के बाद बाबर ने गाजी की उपादी धारण की तो इब्राहिम लोदी और राना सांगा की हार के बाद बाबर ने भारत में मुगल राज्य की स्तापना की वैसे इब्राहिम लोदी को हराने के बाद पानेपत के युद के बाद बावर ने बारत में मुगलवंस की स्तापना कर दी इस सांगा को हराने के बाद अब मुगलवंस की निव पक्की हो गई इसके बावर ने आगरा को अपनी राजदानी बनाई पिर चंदेरी का युद्ध 1528 इस्वि में मेदिनी राय और बावर के मद्य चंदेरी का युद्वा जिसमें बावर की विजेई हुई इस चंदेरी की जीत के बाद बावर ने राजपुतु के सीरों की मिनार बनाई थी और बावर ने जेहाद का नारा दिया था इसके बाद गागरा का युद छे मई 1529 में अफगानू और बावर के बीच लड़ा गया जिसमें बावर की जीत हुई अफगानू का नेतृत क्या था मेहमूद लोदी मेहमूद लोदी अफगान आर गए थे इस परकार ये युद हुए थे बावर के द्वारा भारत पर तो बावर ने भारत पर आक्रमन कर एक नई युद निती का प्रचलन किया इसमें तो लुगमा युद पदती और तौपों का प्रियोग सुरू किया साथी बाबर ने सडकों की माप के लिए गज बाबरी का परियोग का सुबारम किया बाबर ने अपनी आत्म कता बाबर नामा बाबर के द्वारा लिखी गई तुर्की बासा में लिखी गई ती जिसको फार्शी में अनुवाद किया था अब्दुलरहिम खान खाना ने अगवर की समय में किया था तो इस पाबर नामा में केवल पांथ मुस्लिम सासक बंगाल दिल्ली मालवा गुजरात एवं बैमनी राज्यू तता दो हिंदू सासकों मेवाड और विजयनगर कावले किय मेवाड के महाराना सांगा और विजयनगर के क्रिस्न देवराय का वर्णन किया क्रिस्न देवराय को उस समय भारत का सक्तिसाली सासक बताया था बाबर ने बावर को मूबियान नामक 25 सेली का जनम दाता भी माना जाता है मूबियान, ये मुसलिम कानुन की पुस्तक मानी जाती है इसके यत्रिक बावर ने खत जाल बावरी नामक एक लिपी का अविस्कार किया आग्रा में अपनी जीत की कुशी में उन्होंने भार्सी सेली में एक बगीचा बनाया जिसको आराम भाग कहा जाता है तो आग्रा में आराम भाग से नूरे अपगान भाग भी कहते हैं इसका निर्मान आग्रा में बाबर ने करवाया था बावर को बाग लगाने का बड़ा सोग था उसने जोमिती विदी से बाग लगवाए थे बावर केवल चार वर्स तक ही भारत पर राज्जी कर सका चार वर्स के बाद अड़ चास वर्स की आयों में 26 दिसंबर 1530 इस्वी को बावर की आगरा में मृत्यू हो गई प्रारम में उसके सव को आगरा के आराम बाग में रखा गया पर उसके अंतिमी इच्छा के अनुसार सव काबू ले जा करके दपनाया गया और काबूल में ही बावर का मगबरा बना हुआ है इसके बाद बावर का जेष्ट कुत्र हुमायू मुगल बादसा बना तो अगले वीडियो में अपने देखेंगे, हुमायू तब तब के लिए, जे हिन, जे बारत, वंदे मात्रम